नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का BA.LLB जो ऑनर्स कोर्स है फाइव ईयर का, तो उनकी जो है 3rd Merit List 2022-23 session की वो आ चुकी है। तो दोस्तों, जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनका नाम 3rd Merit List में आया है BA.LLB में, तो वो अपनी जो है 6/9/2022 से लेके 8/9/2022 तक अपनी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो करवा ले। डॉक्यूमेंट आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके institute of law Kurukshetra university में सुबह 9 बजे से लेके शाम के 5 बजे तक 6 सितंबर से लेके 8 सितंबर के बीच में कभी भी अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आके करवा सकते हैं। जो हरियाणा स्टेट से हैं वो अपनी जो फैमिली आईडी है उसको ज़रूर लेके आए हैं। उसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद आप 6/9/2022 से लेके 8/9/2022 तक आप I U M S dot K V K dot A C dot in पे जाके अपनी लॉगिन I D password अपना डाल के आप अपनी फ़ीस जो है भर सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन से ही। दोस्तों वन बाय वन हम बात करेंगे कि कितनी सीटें वेकेंट थी जो, अ, 3rd Merit List के लिए और कितने परसेंट पे कौन-कौन सी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो रुकी है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऑल इंडिया कैटेगरी की। तो ये ओपन कैटेगरी होती है सभी के लिए। इनकी जो है 5-6 सीटें वेकेंट थी जो 92.6 से शुरू होकर 91.6 पे ही फिल हो गई। उसके बाद ऑल इंडिया इकोनॉमिक जो वीकर सेक्शन है ऑल इंडिया का, तो उनकी जो है एक सीट थी जो 89.2 पे फिल हो गई। उसके बाद हरियाणा जनरल की कुछ सीटें वेकेंट थी जो 91.4 से शुरू होके 91% पे ही रुक गई। दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनके कमेंट्स लगातार आ रहे हैं BA.LLB को लेके और अलग-अलग जो और कोर्सेज हैं उनको लेके कि हमारा एडमिशन हो जाएगा, हमारे इतने परसेंट है। तो जो ये मेरिट लिस्ट है इसकी वीडियो डालने का मतलब यही होता है कि आप जो है अपना आइडिया लगा सकें, क्योंकि अगर कट ऑफ जो है किसी कैटेगरी की 91.2 पे रुकी है और अगर आपके नंबर 91% हैं तो आपका चांस वहाँ पे बनता है, क्योंकि अगर कट ऑफ नीचे आती है तो और सीट वेकेंट होती है और कट ऑफ नीचे आती है तो ऑब्वियसली जो है 91% वाले को ही मौका मिलेगा। और 91 में भी ये होता है कि 91 में अगर एक सीट वेकेंट है और 91 वाले 2 से 3 या 4-5 बच्चे जो हैं वो वेटिंग में हैं, तो उनमें जो है एज का मैटर देखा जाता है कि जिसकी एज ज़्यादा है उसको जो है मौका दे दिया जाता है। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता कि, अ, एक पॉइंट्स भी कम है तो एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि बच्चे कितने वेटिंग में हैं और कितने जो है सेम नंबर वाले स्टूडेंट्स हैं जो वेटिंग में हैं। दोस्तों उसके बाद हरियाणा जनरल कैटेगरी की जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की 2 सीटें वेकेंट थी जो 87 और 85 पे फिल हो गई। उसके बाद 2 सीटें जो हैं एससी स्टूडेंट्स के लिए वेकेंट थी जिनका नाम 3rd Merit List में आया है, वो 91 और 90.4।
एक एससी डिप्रीव्ड के लिए जो 86 पे एडमिशन हुआ है। उसके बाद बीसीए बीसीए की जो मेरिट लिस्ट है वो 89.2 से शुरू होके 88.8 पे जो है फिल हो गई। उसके बाद बीसीबी की तीन सीटें जो 85.8 से लेके 85.6 पे ही तीनों सीटें जो है फिल हो गई। तो दोस्तों टोटल जो है 26 स्टूडेंट हैं जिनका नाम थर्ड मेरिट लिस्ट में आया है। और दोस्तों अभी भी कुछ स्टूडेंट हैं जो वेटिंग में हैं, क्योंकि जो ये 26 स्टूडेंट हैं जिनका नाम आया है, अगर ये अपनी फ़ीस जो है 8 सितंबर 2022 तक अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाते या फिर अपनी फ़ीस जमा नहीं करवा पाते, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो दो दो तीन तीन कोर्स में अप्लाई करके रखते हैं, किसी और यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई करके रखते हैं, तो उनकी जो फर्स्ट प्रेफरेंस होती है वो वहाँ पे एडमिशन ले लेते हैं और अपनी फ़ीस जो है वो नहीं भरते। तो इस केस में जो है अभी भी हो सकता है कि 26 स्टूडेंट्स जो हैं जिनका नाम थर्ड मेरिट लिस्ट में आया है BA.LLB course की, तो इनमें से हो सकता है कि किसी कैटेगरी के क्या पता कोई स्टूडेंट्स जिनका नाम आने के बाद भी वो एडमिशन ना ले, अपनी फ़ीस ना भरे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ना करवाए, तो उस केस में जो सीटें वेकेंट होंगी या तो उनके बिहाफ पे जो है नेक्स्ट जो है मेरिट लिस्ट आएगी या फिर आ, मौका दिया जाएगा फिजिकल काउंसलिंग के लिए कि जो स्टूडेंट हैं फिजिकल काउंसलिंग यानी डिपार्टमेंट में आके पहले आओ पहले पाओ, जैसे होता है कि आप आओ अपना फॉर्म भरो और अटेंडेंस अपनी लगवाओ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाओ, साथ ही साथ जो है एडमिशन हो जाता है। तो वो जो भी नोटिफिकेशन होगी वो वीडियो डाल दी जाएगी। तो दोस्तों जो स्टूडेंट है जल्दी अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा ले और अपनी fees I U M S dot K U K dot A C dot in portal पे जाके अपनी फ़ीस भर ले। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को जो है ज़रूर शेयर करें, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनका सपना है वो BA.LLB में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उन तक भी ये वीडियो पहुंच पाएगी। कट ऑफ जो है कितने परसेंट पे रुकी हुई है, और अगर सीटें वेकेंट होती हैं तो इन्फॉर्मेशन डाल दी जाएगी, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिनका सपना है यूनिवर्सिटी में आके BA.LLB course करने का। तो दोस्तों वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और लाइक करें। अगर कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।